असलाम अलेकूम and we are talking about types of copywriting किस किसम की ऐसी copy है जो के एक copywriter जो है वो लिख सकता है या उसको सीखना चाहिए या practice करना चाहिए तो जहां पे आप अपने loves जो है वो एक जगा लिख सकते हैं कोई copy बनाने के लिए या copy की जो तरीका है लिखने का मुख्तलिफ products जो बनते हैं उसके उसमें direct mail brochures होते हैं educational videos for YouTube and digital products होता है sale videos है, internal training videos है, podcast scripts है, phone sales scripts है, blog posts है, public speeches है, webinars है, email sales groups है email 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 हर किसम की और जो list है ना वो बेंतहाए आपने देखा कि हमने पिश्री दफ़ा जैसे के बात की कि copy writing जो है वो basically एक ऐसा टूल है या एक ऐसा तरीका है लिखने का जहां आप कुछ बेच रहे हो तो जो मुख्तलिफ products हैं उन हर जो भी आप बना रहे हैं चाहे वो text है, चाहे वो email है, चाहे वो इश्तहार है, चाहे वो social media का content है, चाहे वो web का content है उसमें हमने कोशिश ये करनी है कि हम किसी न किसी तरीके से एक sales angle करें या कुछ बेचे या लोगों को कोई action लेने पर अमादा करें और जो हमने पहले भी बात की, उसमें additional जो चीजें हैं वो direct mail, print advertisements, online, email, यह मैंने अभी भी बात की TV, radio के scripts and jingles, press releases, अब लोग मुझे सोच रहे होंगे कि जी press release कहां से copywriting होगी बलके actually press release एक बहुत major tool है copywriting का, क्यूंकि आप वहाँ पे अपने brand को या अपने एक issue को बेच रहे होते हैं और चाहते हैं कि लोग उसके साथ अपने आपको जोड़े हैं या कोई action ले उसके साथ, so online and offline brochures जैसे हमने बात की social media के post अब मैं आपको थोड़े से examples पढ़के बताऊंगी और ये जो हमारा session इस वक्त हो रहा है उसमें हम detail में थोड़ा सा copy को मैं पढ़ूंगी इसलिए क्योंकि जरूरी है कि जब हम पढ़ते हैं उसी के बाद हम लिखते हैं जब तक आप पढ़ेंगे नहीं तब तक आप लिखनी सकते हैं तो जितना लिखना जरूरी है उत्ना ही लिखने के लिए पढ़ना जरूरी है तो मैं थोड़ा सा आपके साथ जो है वो examples जो है वो शेर करूंगी Firebox, keeping warm is no mean feat When the merciless chills of winter start creeping in You can clutch on to a smelly hot water bottle That'll be cold in less than an hour Shuffle around in a pair of slippers Lay on multitude of hats and scarves Or just give up and crawl back into bed Now distinctly more toasty solution has popped up The toast heated pillow Snuggle and squeeze this super sized and very smiley slice And he'll keep you nice and cozy for up to 4 hours So now we've seen that the whole copy that you have written for us It's an issue of a type that you keep warm आप उस तक्या को गर्म कर दें तो वो चार घंटे के लिए आपको गर्म रखता है तो वो खरीद लेते हैं तो हमने अपने product को उन लोगों को भी target करना है जो सिर्फ इसलिए shopping करते हैं या खरीदते हैं कोई चीज या किसी cause के साथ जुड़ते हैं क्योंकि उनको वो cause पसंद आ जाता है या उनको कोई चीज वो पसंद आ जाती है अगला हम example लेते हैं Evernote का आपने एक चीज देखी होगी कि जब पिछला वाला टेक्स भी और ये वाला भी जब हमने पढ़ा है तो हमें नहीं पता था कि Evernote क्या है मगर जो उसका copy है उससे आपको पता चल जाता है कि ये product क्या है और बड़े अच्छे creative तरीके से वो ये बताता है कि ये है क्या और इसे आपको फाइदा क्या हो सकता है अगला बाला है जी, Innocent Drinks There are times when you fancy a bit of extra sparkle with your refreshment So allow us to introduce innocent bubble, tropical, a delicious lightly sparkling blend of pure pineapple, orange and grape juice, spring water and absolutely nothing else It's a bit like a posh holiday in a can, only without the pesky sand And with one portion of fruit and only 90 calories per serving, it's the bubbly way to get one of your five a day यानि कि उसने कहा कि जी, आप ये drink पिये, इसमें पानी है और सोडा है और थोड़ा सा flavor है और कुछ भी नहीं है, मगर ये आपकी calories भी नहीं बढ़ाता, आपको एक refreshment भी देता है तो एक copy के जरिया आपने जो है उनको ये बताया कि feeling जो है उनको क्या मिलेगी इस drink को पी के यानि आपने उसके emotions को evoke किया है आपने ना सिर्फ बताया कि ये है क्या बलकि आप उसके emotions को evoke करके happiness की emotions को evoke करके आप कहते हैं कि हाँ जी ये drink जरूर खरीदी है and that is about all for this session and अगले session में फिर हम अगली बात करेंगे copywriting के बारे में Thank you so much